स्ट्रक्चर ऑफ bacteria ही पढ़ना है ना आज, कमेंट में बताएं। अच्छा, कोकोबेसिलस क्या थी भाई? कोकोबेसिलस क्या थी बताएं मुझे। राउंड शेप bacteria, कोकोबेसिलस, न राउंड न रॉड, दोनों के बीच, हाँ उसे हमने कोकोबेसिलस कहा था। ओके ओके, अच्छा पेलिसेड क्या थी? कल वारो लेक्चर अपलोड कयूं था, हाज़िर बाबा अॼु ई अपलोड कयूं था ॿई लेक्चर, हाज़िर। आज पढ़नी है क्या भाई? स्ट्रक्चर। तो आ जाएं। पेलिसेड क्या थी? वो बेसिलस जो साइड बाय साइड अटैच हो उन्हें हम बेसिलस कहते हैं। ठीक हो गया, चलें आगे चलें, आ जाएं भाई। बहुत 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 इंपॉर्टेंट, उससे भी बहुत, उससे भी बहुत इंपॉर्टेंट है टॉपिक आज वाला, अभी वाला। पीएमसी वाले ने भाई, पीएमसी वाले ने तकरीबन तकरीबन 75, हाँ 75 क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे एक टॉपिक में से। तो इस टॉपिक को एक एक टर्म को नहीं छोड़ना क्लियर करने के अलावा। स्क्रीन वाइट करें। चलो भाई ये स्क्रीन वाइट हो गई। जो ये जो वाइट है ना, ये थोड़ा आंखों पे असर करती है, इसलिए मैं ग्रीन रखने की कोशिश करता हूँ। बहरहाल ये स्क्रीन वाइट हो गई। आ जाएं अभी, अभी मुझे क्या पढ़ाना है भाई? Structure of bacteria, bacteria, bacteria की स्ट्रक्चर। ओके भाई, स्ट्रक्चर ऑफ bacteria में अगर हम देखें कि जो bacteria है वो उसमें एक सेल मेम्ब्रेन है, ये हो गई सेल मेम्ब्रेन। तो स्ट्रक्चर ऑफ bacteria से हम स्टार्ट करते हैं सेल मेम्ब्रेन से। स्ट्रक्चर का मतलब है इसमें कौन कौन से पार्ट हैं अंदर से बाहर तक, सारी चीजें डिस्कस करनी है हमें, ठीक है ना।
नैन्सी चावला एडेड, सिनिया और नंदनी एडेड, बाबा एडेड एडेड एडेड। ओके, तो सेल मेम्ब्रेन का मुझे बताएं क्या काम है भाई, सेल मेम्ब्रेन के काम बताएं जल्दी जल्दी। आप कहेंगे सर सेल मेम्ब्रेन का वही काम है, प्रोटेक्ट करना, ट्रांसपोर्ट करना, मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना। और, और आप कहेंगे सर प्रोकैरियोट में सेल मेम्ब्रेन मीजोसोम बनाती है, infolding of cell membrane inside, inside infoldings बनाती है सेल मेम्ब्रेन, इन्हें हम मीजोसोम कहते हैं, इन्हें हम मीजोसोम कहते हैं। और आप कहेंगे सर आपने पढ़ाया था कि मीजोसोम काम करता है रेस्पिरेशन का, मीजोसोम काम करता है सेल के डिवीजन का, मीजोसोम काम करता है रिप्लिकेशन का, रिप्लिकेशन भी ये करवाता है। और आप कहेंगे सर मीजोसोम बनाता है क्रोमेटोफोर, याद है भाई, chromatophore pigment containing thylakoid like structure, तो ये क्रोमेटोफोर करवाता है फोटोसिंथेसिस, मतलब इनडायरेक्टली फोटोसिंथेसिस भी करवाता है। ये भाई सेल मेम्ब्रेन के काम है। और, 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 और क्या काम है सेल मेम्ब्रेन का? हाँ, डार्क कलर यूज कर रहा हूं, ठीक है ना। ये भाई आपकी हो गई सेल मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन के अलावा आप कहेंगे सर ठीक सेल मेम्ब्रेन के बाहर, ठीक सेल मेम्ब्रेन के बाहर bacteria के अंदर एक स्ट्रक्चर है जिसको हम कहते हैं सेल वॉल, जिसको हम कहते हैं सेल वॉल, जो कि एक bacteria में नहीं है। कौन सी bacteria में नहीं है भाई? माइकोप्लाज्मा में नहीं है। और कहेंगे सर सेल वॉल आर्की bacteria में पेप्टिडोग्लाइकेन का नहीं बना हुआ, बाकी bacteria में पेप्टिडोग्लाइकेन का बना हुआ है, माइकोप्लाज्मा में है ही नहीं। तो ये क्या हो गया भाई, ये क्या हो गया, ये स्ट्रक्चर कौन सी हो गई? Cell wall. तो ये आपका दूसरे नंबर पर सेल वॉल, और सेल वॉल के ऊपर दो टाइप bacteria के, एक bacteria को क्या कहेंगे आप, एक को कहेंगे ग्राम पॉजिटिव और दूसरी को कहेंगे ग्राम नेगेटिव। दो टाइप हैं bacteria के on the basis of cell wall. Gram नाम का एक साइंटिस्ट था, ग्राम नाम का एक साइंटिस्ट था जिसने, जिसने bacteria को क्लासिफाई किया, किया दो टाइप्स में on the basis of cell wall, एक को ग्राम पॉजिटिव, एक को ग्राम नेगेटिव। जो भाई।
जो भाई हो गए ऐड, जो भाई ग्राम पॉजिटिव से bacteria हैं उनमें जो सेल वाल है वो थिक है, क्योंकि इसमें पेप्टिडोग्लाइकेन कुछ ज़्यादा है, और ग्राम नेगेटिव का सेल वाल थिन है क्योंकि पेप्टिडोग्लाइकेन इनमें कम है। ये सिंपल चीज़ें हैं, मैंने पढ़ाई भी हुई हैं, ठीक है। अच्छा, ग्राम पॉजिटिव के सेल वाल में एक ही लेयर है, सिंगल लेयर्ड है, और ग्राम नेगेटिव का सेल वाल दो लेयर पर मुश्तमिल है। लेयर भी दो हैं फिर भी थिन, थिन है, लेयर भी एक है फिर भी थिक है। तो जो ग्राम पॉजिटिव का सेल वॉल है वो थोड़ा, वो थोड़ा ये देखें, ये bacteria, ये bacteria, ये इसका, ये इसका एक ही सेल वॉल है जो कि बहुत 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 मोटा है, और ये भी bacteria है जिसमें एक लेयर ये और सर, और सर एक लेयर, एक लेयर ये। अब देखें एक और दूसरी bacteria में मोटा सेल वाल किसका है भाई, वन का या टू का? वन का या टू का? तो टू जो है ये पेप्टिडोग्लाइकेन इसमें ज्यादा है, वन सॉरी वन, ये ग्राम पॉजिटिव है, ये ग्राम पॉजिटिव है, ये नेगेटिव। अभी तक इतना, बाकी मैं समझा रहा हूं। अच्छा, और डिफरेंसेस देखें, ग्राम पॉजिटिव में पेप्टिडोग्लाइकेन के साथ टिकोइक एसिड, टिकोइक एसिड एक केमिकल है जो पेप्टिडोग्लाइकोन को स्टेबिलिटी देगा, ये प्रेजेंट होता है और इसके साथ लिपिड भी होती है, तो लिपोटिकोइक एसिड कहते हैं, लिपोटिकोइक एसिड या टिकोइक एसिड, ठीक है ना। ग्राम पॉजिटिव में ज्यादा होती है, होती है, और ग्राम नेगेटिव में ये नहीं होता। और ग्राम नेगेटिव में क्या होता है, लिपोप्रोटीन, लिपोप्रोटीन और लिपोपॉलीसेकेराइड, लिपोप्रोटीन और लिपोपॉलीसेकेराइड ज्यादा होते हैं, लिपोप्रोटीन और लिपोपॉलीसेकेराइड ज्यादा होते हैं। अब भाई इसकी जो थिकनेस है वो 20 नैनोमीटर से 80 नैनोमीटर तक है, और इसकी जो थिकनेस है वो 8 नैनोमीटर से 11 नैनोमीटर तक इसकी थिकनेस है। इसमें, इसमें लिपिड है थोड़ी, ग्राम पॉजिटिव में कितनी लिपिड है, 3 से लेकर 4% तक या 1 से लेकर 4% तक। और मैं इसमें जो लिपिड है, लिपिड की बात कर रहा हूं मैं, जो लिपिड है वो, वो 8 से लेकर 12 तक या 10 से लेकर 12 तक या 11 से लेकर 12 तक, जनरली 12 तक है या 11 से लेकर 12 तक आप कह सकते हैं। पंजाब में मेरे ख्याल में लिखा हुआ है ऐसे, भले देख लें आप, मुझे भी बता दें कि 8 से 12 है या 11 से 12 है, मतलब 12 तक है लिपिड, इसमें लिपिड ज़्यादा है, मेरे ख्याल में 11 से 12 है। हाँ, 11 से बारह, 12 होना चाहिए ज़्यादा।
ठीक। आठ से ग्यारह नैनोमीटर थिकनेस है सेल वॉल की, निम्रता ग्यारह से बारह पंजाब में, है ना? हाँ ठीक है। तो अब मैं सवाल करना शुरू करूंगा आपसे, ये रट्टे लगवाए मैंने। अब मैं सवाल करूंगा, मुझे बताएं परमिएबल सेल वॉल किसका होगा? परमिएबल किसका होगा? इसका ज्यादा परमिएबल और उसका कम, क्योंकि इसमें लिपिड कम है और इसमें पेप्टिडोग्लाइकेन ज्यादा है। पेप्टिडो मतलब प्रोटीन, ग्लाइकेन मतलब शुगर, दोनों हाइड्रोफिलिक हैं, और इसमें पेप्टिडोग्लाइकेन कम है और लिपिड ज्यादा है, तो ये लेस परमिएबल होगा। अब मुझे बताएं परमिएबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए पोर किस में होंगे? पोर किसमें होंगे? पोर परमिएबिलिटी बढ़ाने के लिए ग्राम नेगेटिव में। अच्छा, ग्राम नेगेटिव में पोर्स होंगे। उसके बाद और डिफरेंस क्या देखना है आपको? आपको नाम याद रखने हैं, फेडरल में नाम दिए हैं कि उन स्टेन का नाम क्या था जो डाई स्टेन यूज की इसने, उनका कलर क्या था। कलर भाई पर्पल था स्टेन का, और सेफ्रानिन एक स्टेन थी, सेफ्रानिन नाम की प्राइमरी स्टेन है जो यूज होती है ग्राम पॉजिटिव को देखने के लिए। सेफ्रानिन याद करें, सेफ्रानिन फेडरल के बॉक्स में लिखी हुई है, देख लेना। और fuchsin, fuchsin F U S H F U S C H I N E, fuchsin. एक होती है fuligin, fuligin is a stain, fuligin is a stain that use to stain genetic material और जीनोम और क्रोमेटिन ऑफ अ bacteria. Chromatin को करने के लिए फ्यूलजिन होती है। ये फ्यूशिन, फ्यूशिन जो स्टेन है वो ग्राम नेगेटिव को देखने के लिए यूज होती है, उसे सेकेंडरी कहते हैं। क्या सेकेंडरी स्टेन कहते हैं, ठीक है। Fuchsin, F U S C H I N E, लिख लूं भाई, लिख लूं मैं, F U S C H I N E, fuchsin, fuchsin होगा मगर पढ़वा फ्यूशन। और इसकी क्या है? सेफ्रानिन। ये प्राइमरी स्टेन है और ये सेकेंडरी स्टेन है, ठीक है भाई। सेफ्रानिन स्टेन का नाम है, प्राइमरी स्टेन है, ग्राम पॉजिटिव को यूज करने देखने के लिए यूज होती है। फ्यूशिन सेकेंडरी स्टेन है, और ये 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 ग्राम नेगेटिव को देखने के लिए <laughs> यूज होती है। आ, किसने ये नाम रखे थे?
जेनेटिक मटेरियल वाली का नाम बताएं। हाँ कशिश बत्रा भाई बताऊंगा, आगे चलें। ये ग्राम पॉजिटिव और नेगेटिव के डिफरेंस हो गए, ठीक है ना। अब आ जाएं, अब आ जाएं सेल वाल को छोड़कर आगे, आगे तीसरा पार्ट पढ़ेंगे हम। जो तीसरा पार्ट है भाई, the most important part, that is capsule. Capsule, capsule. अब कैप्सूल क्या है? आप कहेंगे sir capsule, capsule cell wall के बाहर एक मोटा सा, मोटा सा कवर है bacteria के ऊपर, जिसको हम कहते हैं कैप्सूल। कुछ bacteria में होता है, कुछ में नहीं। जिनमें होता है उनको इन्वेलप्ड कहते हैं, जिनमें नहीं होता उनको अनइन्वेलप्ड या अनकैप्सुलेटेड, एनकैप्सुलेटेड कहते हैं। तो ये हो गया भाई आपका, ये आपका हो गया bacteria के अंदर क्या, ये bacteria के अंदर हो गया कैप्सूल। और कैप्सूल के साथ एक और चीज मैं पढ़ाता जाऊं, कैप्सूल के बाहर थिन, बिल्कुल थिन, बिल्कुल थिन एक कवरिंग होती है, जो कि कभी-कभी कैप्सूल नहीं होता और कैप्सूल की जगह ये होती है। इसे, इस कैप्सूल के बाहर जो कवरिंग है इसे हम कहते हैं slime. The outer most, the outer most covering of bacteria is slime. Capsule cell wall के बाहर, अगर कैप्सूल नहीं है तो स्लाइम भी सेल वॉल के बाहर, ठीक है। हाँ भाई आ जाएं, समझें कैप्सूल और स्लाइम को। कैप्सूल थिक है और कैप्सूल बना हुआ है प्रोटीन से और पॉलीसेक्राइड से, और ये टाइटली अटैच है, टाइटली अटैच है। कैप्सूल टाइटली अटैच है, थिक है, मजबूत है, टाइटली अटैच है, प्रोटीन से बना हुआ है। और जो स्लाइम है, जो स्लाइम है वो थिन है, सॉफ्ट है, ज्यादा फ्लेक्सिबल है। और जो स्लाइम है, स्लाइम ये मोस्टली डेसिकेशन से बचाती है, प्रोटेक्ट करती है, वाटर लॉस ना हो जाए, एनवायरमेंटल फैक्टर से बचाती है bacteria को स्लाइम। और स्लाइम का एक और काम है पैथोजेनेसिटी, पैथोजेनेसिटी, डिजीज करना। मगर, मगर सुने, जो पंजाब का बुक है ना, पंजाब का, जो न्यू एडिशन है बिल्कुल 2022, उसमें और पुराने पंजाब में फ़र्क है। जो 2022 है उसने कहा है कि जो स्लाइम है वो पैथोजेनेसिटी के क्रिएट नहीं करता, उसने क्लियर नहीं लिखा, मगर फेडरल ने और पुराने पंजाब ने बताया है कि पैथोजेनेसिटी जो है वो कौन करता है, स्लाइम करता है। वैसे तो स्लाइम भी एक कैप्सूल का फॉर्म है, कैप्सूल का फॉर्म है, मगर जो न्यू टेक्स्ट बुक लिख रहा है पंजाब का, कि ये वो कह रहा है ये स्लाइम एक, एक लेयर है जो जुदा कर रहा है कैप्सूल से। बहरहाल <laughs> गूगल को छोड़ दें, गूगल बहुत सारी बातें करता है, हम अपने टेक्स्ट को देखेंगे सारे को, ठीक है ना। तो स्लाइम थिन है, सॉफ्ट है और ये बहुत सारे मैक्रोमोलिक्यूल से बना हुआ है, स्पेशली पॉलीसेकेराइड से बना हुआ है। ये प्रोटीन और पॉलीसेकेराइड से बना हुआ है जो कि टाइटली अटैच हैं, ठीक है। कैप्सूल, कैप्सूल आपका प्रोटेक्ट करेगा bacteria को, प्रोटेक्ट करेगा bacteria को, और उसके बाद कॉलोनी बनाने में रोल प्ले करेगा। कॉलोनी कैसे बनती है भाई? ये एक bacteria है, ये दूसरा bacteria है, इन दोनों को आपस में चिपकने के लिए एक ग्लू चाहिए, एक सीमेंट चाहिए जो कि कैप्सूल में होता है। तो कैप्सूल के बारे में कह रहा है ये गमी है। गमी का मतलब समझ रहे हैं, गम टाइप है, गम टाइप चिपकने के लिए यूज होगा। सर बुक में तो ये लिखा है कि ये प्रोटेक्ट करता है bacteria फ्रॉम एंटीबायोटिक्स, वो स्लाइम का काम है भाई। ये, ये भी लिखा हुआ है कि स्लाइम प्रोटेक्ट करता है एंटीबायोटिक से, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट है, तो डेसिकेशन से रेजिस्टेंट कैपेसिटी इसमें है। जनरल प्रोटेक्शन ये भी देता है सेल को अंदर, और कॉलोनी बनाने में ये रोल प्ले करता है। और उसके अलावा न्यू बुक में ये लिखा हुआ है कि फेगोसाइटोसिस से, फेगोसाइटोसिस से भी ये बचाता है कैप्सूल। मगर आप कुछ पुराने बुक देखेंगे तो फेगोसाइटोसिस से बचने के लिए इसकी प्रॉपर्टी है। अब बात यह है, आप दोनों बुक्स को कवर करना, फेडरल की न्यू एडिशन और पंजाब की न्यू एडिशन में देखेंगे कि फेडरल वाले ने इन दोनों चीज़ को एक ही समझा है। कैप्सूल की प्रॉपर्टी बताई है slime, slime is a property of capsule. तो ये चीज़ आप खुद भी देख लेना, जो मैंने बताए हैं ये चीज़ें ऐसे ही हैं, अगर इधर उधर हो तो थोड़ी चीज़ देख लेना, हमारे भी माइंड डाइवर्ट हो गए हैं, ठीक है ना। स्लाइम के क्या क्या फंक्शन है? स्लाइम की कंपोजिशन मैक्रोमोलिक्यूल से पॉलीसेकेराइड से बना हुआ है मेनली, और थिन है, सॉफ्ट है, डेसिकेशन से बना बचाता है, पैथोजेनेसिटी देता है, डिजीज करने की कैपेसिटी रखता है, और डिजीज करने की कैपेसिटी को कहते हैं, पैथोजेनेसिटी को कहते हैं बायोफिल्म, बायोफिल्म फेडरल में मेंशन है, ठीक है ना। और स्लाइम जो है एंटीबायोटिक से, एंटीबायोटिक से बचाता है, एंटीबायोटिक से प्रोटेक्ट करता है, ठीक है ना। ये जनरल प्रोटेक्शन देता है अंदर, और ये कॉलोनी बनाने में हेल्प करता है, और फेगोसाइटोसिस से बचाता है। फेगोसाइटोसिस इसका भी फंक्शन लिखा गया है पुराने बुक्स में, फेडरल में भी शायद इसका फंक्शन लिखा गया है फेगोसाइटोसिस से बचाने का। वहां पे लिखा है कि स्लाइम स्लिपरी है और वो फेगोसाइटोसिस से बचाएगा। और पंजाब के न्यू एडिशन में लिखा है कि स्लाइम, हाँ, is a property of capsule, ji federal के अकॉर्डिंग। तो ये भाई स्ट्रक्चर्स हैं जो हमने पढ़ी कैप्सूल को, और फिर क्या पढ़ा स्लाइम को। अब आ जाते हैं और बातों पर। ये एक स्ट्रक्चर है, ये एक स्ट्रक्चर है, bacteria से बाहर निकल रही है, इसे हम कहते हैं पिलाय, पिलाय। और ये एक स्ट्रक्चर है जो bacteria से बाहर निकल रही है, और ये जो स्ट्रक्चर है बहुत बड़ी है, मुझे आप बताएंगे ये क्या है, ये क्या है भाई, ये कौन सी चीज है ये बड़ी वाली? आप कहेंगे सर ये फ्लैजिला है। ये फ्लैजिला का बेसल बॉडी, बेसल बॉडी जो अटैचमेंट में रोल प्ले करती है। ये ग्लास टाइप फ्लैजिला का हुक, और ये ब्लैक कलर वाली जो मैंने बनाई है ये वाली, ये bacteria की फ्लैजिला की फिलामेंट, फिलामेंट, ठीक है। तो तीन पार्ट हैं फ्लैजिला के, basal body, site of attachment मैंने प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में डिटेल में पढ़ाया है ये, और हुक ग्लास टाइप जो लोकोमोट मूवमेंट करने में हेल्प करेगा, 360 एंगल पर मूवमेंट कराएगा, और ये फिलामेंट जो के मूव करेगी, मगर इसमें कंट्रेक्टाइल प्रोटीन नहीं होगी, जो मूवमेंट होगी वो अंदर से काज होगी। अब मुझे बताएं पिलाय किस प्रोटीन का बना हुआ है? मैंने पढ़ाया था भाई प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में, इसलिए मैं पूछ रहा हूं। आप कहेंगे सर पिलाय बना हुआ है पिलिन प्रोटीन का, और पिलाय जो है वो स्मॉल होता है, फ्लैजिला बड़ा होता है। आप कहेंगे सर पिलाय का काम है कॉन्जुगेशन करना, प्राइमरी काम है कॉन्जुगेशन करना, और दूसरा काम है पिलाय का अटैचमेंट करवाना। दो काम है पिलाय के। पिलिन प्रोटीन से बना है, होलो है, छोटा है, और फ्लैजिला से कॉन्जुगेशन करेगा और अटैचमेंट करेगा। कॉन्जुगेशन करना पता है, transfer of DNA, transfer of genetic material. जो जेनेटिक मटेरियल रिसीव करेगी उसे नेगेटिव कहेंगे, जो जेनेटिक मटेरियल bacteria देगी पिलाय के थ्रू उसे हम पॉजिटिव कहेंगे। पॉजिटिव ग्राम नहीं, कॉन्जुगेशन के हिसाब से पॉजिटिव, ठीक है ना। और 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 बात, ये जो पिलाय है इसे हम कॉन्जुगेशन ट्यूब कहेंगे। कब कब कॉन्जुगेशन ट्यूब कहेंगे? जब कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व होगा, जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर करेगा। और फिम्ब्री कहेंगे कब? फिम्ब्री कब कहेंगे? मैंने पढ़ाया हुआ है भाई, जब अटैचमेंट करेगा तब फिम्ब्री कहेंगे। याद आ रहा है कि नहीं? ओके।
फ्लेजिला के काम बताएं। एक को एक तो काम है फ्लेजिला का लोकोमोट करना। फ्लेजिला का क्या काम है? एक हमने पढ़ा पांचवें नंबर पे पिलाय और छठे नंबर पे हम पढ़ रहे हैं फ्लेजिला। और फ्लेजिला का काम हमने क्या पढ़ा कि फ्लेजिला का एक काम है लोकोमोट करना, और फ्लेजिला में रिसेप्टर लगे होते हैं, सेंसर लगे होते हैं, जो रिसेप्टर सेंस करते हैं केमिकल्स को। इसको सेंस करते हैं, मैं आर लिख रहा हूं रिसेप्टर को, आर मतलब रिसेप्टर, सेंस करते हैं केमिकल को, तो केमिकल के सेंस करने वाले रिसेप्टर को क्या कहते हैं आप? केमो रिसेप्टर। क्या? केमो रिसेप्टर। और ये केमो रिसेप्टर क्या करते हैं? किनको सेंस करते हैं? केमिकल्स को। तो केमिकल यानी फूड को सेंस करेंगे, और अगर वो फूड bacteria को पसंद आएगा तो bacteria उस केमिकल की तरफ क्या करेगी? मूवमेंट करेगी, मूवमेंट करेगी। तो इस मूवमेंट को क्या कहेंगे? केमो मतलब केमिकल, केमिकल टैक्सिस मतलब लोकोमोशन, या केमोटैक्टिक, सही है। केमोटैक्सिस किसको कहा भाई? केमोटैक्सिस बताएं। केमिकल की वजह से जो bacteria मूवमेंट शो करेगी उसे केमोटैक्सिस या केमोटैक्टिक कहेंगे। पॉजिटिव केमोटैक्सिस क्या है, नेगेटिव केमोटैक्सिस क्या है बताएं। केमिकल से अवे जाना नेगेटिव केमोटैक्सिस, केमिकल की तरफ भागना दौड़ना पॉजिटिव केमोटैक्सिस। ऐसे फोटोटैक्सिस भी होती है। हाँ ओके ओके भाई। अच्छा उसके बाद, उसके बाद पिलाय और फ्लेजिला से पढ़ने के बाद हमें पढ़ना है सेवेंथ नंबर पर। अभी बाहर वाली सारी चीजें कवर हो गई, अभी हम अंदर आ गए। ये हमारा है bacteria का साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स है, छोटी है यूकैरियोट से। और यहाँ पर क्या है साइटोप्लाज्म में? डीएनए पड़ा हुआ है, ये, ये डीएनए पड़ा हुआ है जो कि जीनोमिक डीएनए है, और ये एक दूसरा डीएनए जिसे हम प्लाज्मिड कहते हैं। इसको क्या कहते हैं भाई? इसको क्या कहते हैं? प्लाज्मिड। और इसको क्या कहते हैं? ये इसको जीनोमिक डीएनए। जीनोमिक डीएनए के लिए कौन से टर्म यूज किए हैं हमने बताएं। आप कहेंगे सर एक टर्म यूज किया है न्यूक्लियोइड, एक टर्म यूज किया था इंसीपिएंट न्यूक्लियस, शुरुआती न्यूक्लियस, और तीसरा किया था जीनोफोर, और सर क्रोमेटिन नेटवर्क भी कह सकते हैं, न्यूक्लियर रेटिक्यूलम भी कह सकते हैं, क्रोमोसोम भी कह सकते हैं। एक ही होगा, इसमें इंट्रॉन नहीं होगा, एक्सॉन होगा, इसमें हिस्टोन प्रोटीन नहीं होगी, और ये तकरीबन सर्कुलर होगा। इकोलाई का ये जीनोमिक डीएनए चौदह हजार माइक्रोमीटर लेंथ में होगा।
इकोलाई का, ये बुक में लिखा हुआ है, एमसीक्यू है। चौदह हजार micrometer long circular DNA E. coli bacteria में मिलेगा। ठीक हो गया भाई। ये जो जीनोमिक डीएनए है उसके अलावा एक और एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल रिंग है, एक्स्ट्रा डीएनए है, जिसको हम कहते हैं प्लाज्मिड। और प्लाज्मिड के लिए मैं यहां पे लिख रहा हूं, जीनोमिक डीएनए हो गया सातवें नंबर पर, आठवें नंबर पर प्लाज्मिड को पढ़ रहे हैं। प्लाज्मिड, हाँ भाई प्लाज्मिड के बारे में बताएं। आप कहेंगे सर ये प्लाज्मिड जो है इसके पास बहुत सारे जीन हैं, ये एक जीन और ये दूसरा जीन और ये तीसरा जीन और ये चौथा जीन, ये पांचवा जीन, ये छठा जीन, बहुत सारे जीन होते हैं। आप कहेंगे सर एक इसमें जीन होता है, एक इसमें जीन होता है जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम प्रोड्यूस करता है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम पढ़ाया है मैंने, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का काम बताएं। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का काम बताएं भाई। मॉलिक्यूलर सीजर है जो लेमडा फेज वायरस bacteria पे अटैक करेगी तो वो अपना डीएनए इंसर्ट करेगी। जब डीएनए इंसर्ट होगा ये उस डीएनए को क्या कर देगा, क्या करेगा, क्या करेगा, कुतर कुतर करेगा, है ना, हाँ काट लेगा, टुकड़े टुकड़े कर लेगा। तो वायरस से बचा लिया इसने, वायरस से बचा लिया इसने, हाँ कुतर कुतर कर लेगा। तो भाई ये मुझे लग रहा है प्लाज्मिड का काम है इम्यूनिटी में, डिफेंस करने में। bacteria को इसने डिफेंस किया है, आगे देखेंगे, आगे और देखते हैं, आगे देखें। प्लाज्मिड में एक और जेनेटिक जीन है जिसका काम है एंटीबायोटिक्स को, एंटीबायोटिक को रेजिस्ट करना। मतलब ये हुआ जब आप इस bacteria को प्लाज्मिड, इसको एंटीबायोटिक देंगे मरने के लिए, ये bacteria एक अदद प्लाज्मिड के जीन से प्रोटीन पैदा करेगा जो प्रोटीन आपके एंटीबायोटिक को तोड़ देगी। तो मुझे बताएं क्या हाल किया इसने, इस प्रोटीन ने एंटीबायोटिक का तोड़ दिया तो ये bacteria मरेगी नहीं मरेगी? भाई अब कह लें टेट्रामाइसिलिन रेजिस्टिंग जीन था, एम्पीसिलिन रेजिस्टिंग जीन था, टेरामाइसिन रेजिस्टिंग जीन था। ये जो मैं नाम ले रहा हूं ये आपको पता है कि एंटीबायोटिक के नेम है, टेरामाइसिन, टेट्रामाइसिन, नियोमाइसिन, पेनिसिलिन।
एम्पीसिलिन, ठीक है। तो ये ये जीन है, जो जीन प्रोटीन पैदा करेंगे वो प्रोटीन एंटीबायोटिक को ख़त्म कर देगी। तो ये भाई कुछ bacteria जिनके पास एंटीबायोटिक रेजिस्ट जीन है वो एंटीबायोटिक से नहीं मरेंगे। ठीक हो गया, ओके। अब बहुत सारे और भी जीन होते हैं, इतना काफ़ी है आपके लिए। लेक जी जीन होता है शुगर को डाइजेस्ट करवाने वाला, ये वो वो उनको छोड़ दें, उनका काम नहीं है। अच्छा मुझे बताएं, अगर मैं चाहूँ ये जो जीन है ये वाला, ये वाला मैं इधर से निकाल लूँ और इधर से मैं एक इंसान का डीएनए यहाँ पे जीन ऐड कर लूँ, इंसान का, ये किसका जीन मैंने ऐड किया? ह्यूमन का, या किसका जीन किया? प्लांट का। या मैं इसको ऐसे कहूँ ये bacteria का जीन नहीं, ये फॉरेन जीन है। चलो फॉरेन जीन ऐड किया। अब इस प्लाज्मिड को मैं फिर से अंदर रख रहा हूं। ये कौन सी प्लाज्मिड है भाई? ये वो प्लाज्मिड है जिसके पास किसका जीन है? जिसके पास इंसान का जीन है। ये ग्रीन वाला इंसान का जीन है, ये वाला, ये वाला जीन किसका है? इंसान का। क्या प्रोड्यूस करने वाला? इंसुलिन प्रोड्यूस करने वाला। हाँ भाई, तो ये bacteria जब ग्रो करेगा तो ये क्या पैदा करेगा? इंसान का कौन का कौन सा प्रोडक्ट पैदा करेगा? जिसका जीन होगा। जीन हमने इंसुलिन वाला डाला है तो इंसुलिन पैदा करेगा। अगर जीन आप ग्लूकागॉन का डालते तो ग्लूकागॉन पैदा करता, bacteria प्रोड्यूस करेगा इंसान के, इंसान के, प्लांट के और bacteria के, यानी डिफरेंट ऑर्गेनिज्म एनिमल के प्रोडक्ट्स। तो हम bacteria से प्रोडक्ट बनवा सकते हैं बाय इंट्रोड्यूसिंग और gene, gene of interest, desire gene interest enter करके हम प्रोडक्ट बना सकते हैं लाइक इंसुलिन। हाँ भाई, वो कौन सी ब्रांच है जिसमें हम माइक्रोब्स को यूज करते हैं, उन पे डिफरेंट टेक्निक अप्लाई करते हैं, उनका जीन निकालते हैं, अपना जीन डालते हैं और उनसे डिजायरेबल प्रोडक्ट बनवाते हैं। कौन सी? बायोटेक्नोलॉजी। तो आप प्लाज्मिड को बायोटेक्नोलॉजी में यूज कर सकते हैं कि नहीं? कर सकते हैं। प्लाज्मिड और जीनोमिक डीएनए में कौन सा डीएनए bacteria से निकाल लें तो bacteria नहीं मरेगा, bacteria बच जाएगा। वो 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 कौन सा होगा? प्लाज्मिड। अगर प्लाज्मिड को निकाल लें तो bacteria नहीं मरेगा, bacteria रिमेन जिंदा रहेगा। आप अगर डब्ल्यूबीसी निकाल लें अपने बॉडी से तो आप मर जाएंगे? नहीं मरेंगे नहीं, मगर डिजीज आपको लग जाएंगी, इम्यूनिटी आपकी वीक हो जाएगी, जैसे एड्स में होता है। तो प्लाज्मिड के निकालने से bacteria को कुछ नहीं होता, क्योंकि वाइटल कामों के लिए, जिंदा रहने के लिए इसमें एक ऐसा एक भी जीन नहीं है को रिस्पायरेशन वाला एंजाइम पैदा करे या ये वो, यानी जो वाइटल एंजाइम है, वाइटल काम है, वो जीनोमिक डीएनए है, ओनली डिफेंस करने वाला काम प्लाज्मिड का है। तो प्लाज्मिड, अच्छा अच्छा मुझे बताएं, प्लाज्मिड ने डिफेंस किया, अब बायोटेक्नोलॉजी में भी यूज हुआ। क्या मैं कह सकता हूं कि प्लाज्मिड वेक्टर है? वेक्टर कहते हैं कैरियर को, जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट ले और उसको उठा के घुमाए, उसको हम कैरियर कहते हैं। तो ये वेक्टर है, वेक्टर के तौर पे इस्तेमाल होता है बायोटेक्नोलॉजी में। ठीक हो गया भाई, आपका प्लाज्मिड भी हो गया। प्लाज्मिड के बाद ये सर्कुलर डीएनए प्लाज्मिड, और प्लाज्मिड के बाद नाइन्थ नंबर पॉइंट है आपके पास, bacteria के अंदर वेसिकल होते हैं और उन वेसिकल को हम नाम देंगे तीन टाइप के। कुछ वेसिकल होते हैं फूड के, जिनके अंदर फूड स्टोर होता है शुगर और प्रोटीन के फॉर्म में, लिपिड के फॉर्म में, ऑयल ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में पढ़ा है आपने। और कुछ वेसिकल होते हैं जिनमें गैस भरी होती है भाई, गैसेस भरी होती है bacteria में, जैसे साइनोबैक्टीरिया में गैस के वेसिकल होते हैं। और वो गैस के वेसिकल क्या करते हैं, जब साइनोबैक्टीरिया को तैरना हो, ऊपर आना हो, नीचे से क्या करेगी, क्या करेगी, गैस को भर लेगी वेसिकल में, तो साइनोबैक्टीरिया का वेट कम हो जाएगा, ये तैरती तैरती ऊपर आ जाएगी। मतलब बायोन्सी में, बायोन्सी में, फ्लोटिंग में, मूवमेंट में, ऊपर से नीचे जाना, नीचे से ऊपर जाना, इसमें हेल्प करेंगे गैस वेसिकल। मतलब साइनोबैक्टीरिया लोकोमोट करती है बाय यूजिंग गैस वेसिकल। और एक और मूवमेंट करती है ग्लाइडिंग। ग्लाइडिंग मूवमेंट कहते हैं हम ऐसी मूवमेंट को जब साइनोबैक्टीरिया यूज करे, यूज करे किसी सरफेस को, सरफेस से चिपक कर मूवमेंट करे तो उसे ग्लाइडिंग मूवमेंट कहेंगे। और भी इसके फॉर्म होते हैं फिल विद गैस। हाँ, अब मुझे बताएं, जब bacteria को लगे, साइनोबैक्टीरिया को टेम्परेचर बढ़ गया है, मुझे अंदर जाना चाहिए, तो क्या करेगी, गैस से फिल करेगी वेसिकल को या गैस को निकाल देगी? अरे अब निकाल देगी, निकाल देगी, सिद्धांत ने कहा रिमूव कर लेगी। मैं सावलानी, सारे कह रहे हैं ओके सर निकाल देगी, मैंने भी मान लिया, आप कह रहे हैं तो मेरी क्या आ, बात को दाद होगा, मेजॉरिटी is authority, सारे कह रहे हैं। तो ये गैस वेसिकल, ये भाई स्ट्रक्चर हो गई। अभी मुझे एक चीज पढ़ानी है, स्पोर एंड सिस्ट, उसके लिए इस बोर्ड पर काम नहीं होगा, तो मैं एक और बोर्ड पे जा रहा हूं। कोशिश की यहाँ पे समराइज करूं सारी चीजें, बहुत सारा काम खराब कर दिया है बोर्ड का, तो अभी चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। आ जाएं भाई, आ जाएं भाई, मुझे समझाएं कि स्पोर क्या है, टर्म नंबर दसवां, और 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 क्या सिस्ट क्या है, इलेवन नंबर। ये स्ट्रक्चर के आखिरी पॉइंट्स हैं, इसके बाद आपकी स्ट्रक्चर पूरी। अब स्पोर और सिस्ट से पढ़ने से पहले थोड़े रट्टे लगाएं। स्पोर में वाल होती है, जो थोड़ी थिन होती है मगर बहुत बहुत रेजिस्टेंट होती है ऑल फैक्टर से। ऑल फैक्टर से क्या होती है? रेजिस्टेंट होती है। मतलब इसमें बचाव की, प्रोटेक्शन की, पीएच से, टेम्परेचर से, एयर से, डेसिकेशन से, वाटर से, लाइट से, टेम्परेचर से, एसिड बेस से, सब चीज़ों से। और जो सिस्ट होती है वो उसमें जो वाल होती है उसकी वाल बहुत सारी थिक होती है और ये रेजिस्टेंट होती है मगर हीट से नहीं भाई, हीट के अलावा हीट से नहीं, पीएच से, डेसिकेशन से, वाटर से रेजिस्टेंट है मगर हीट से नहीं। तो हीट सिस्ट को तोड़ देगा। अभी सिस्ट है क्या, बनेगा कब, स्पोर है क्या, बनेगा कब, तो ये कॉन्सेप्ट समझें समझें। स्पोर बिहेव करेगा सीड के तौर। अब भाई सीड क्या है, सीड क्या है? सीड आप कहेंगे sir seed embryo, embryo containing एक बॉडी है जिसमें सीड कोट भी है और फूड स्टोर भी है, उसे हम सीड कहते हैं। एम्ब्रियो का मतलब है इमेच्योर प्लांट, मतलब सीड में इमेच्योर प्लांट होता है। जब हम सीड को बोते हैं, ग्रो करते हैं, तो सीड जर्मिनेट करता है। अब मेरी बात सुनना, गौर से सुनना भाई। bacteria ने स्टार्ट किया रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन स्टार्ट करने के लिए उसे रिप्लिकेशन करनी पड़ेगी। हो गई भाई रिप्लिकेशन, रिप्लिकेशन हो गई, अभी साइटोकाइनेसिस बाकी है। क्या ख्याल है, साइटोकाइनेसिस बाकी है। तो ये bacteria था, इसने ये डीएनए से डीएनए को बनाया, दो डीएनए हो गए, एक डीएनए से एक डीएनए से कितने डीएनए हो गए, दो, रिप्लिकेशन हो गई। अब इसके दौरान यानी डिवीजन हो रही है, रिप्रोडक्शन हो रहा है, इसके दौरान रिप्लिकेशन के दौरान कंडीशन आई आ गई कौन सी, अनफेवरेबल। अनफेवरेबल टेम्परेचर चेंज हो गया, रहने के काबिल नहीं रहा, वाटर रिलीज हो गया, वाटर गया भाई, पीएच चेंज हो गई या लाइट इंटेंसिटी, मतलब कंडीशन सारी रहने के लायक नहीं है। तो ये bacteria करेगा रिप्रोड्यूस करने को छोड़ें भाई, अपनी जान बचा लें। तो ये bacteria क्या करेगा, अपनी सेल मेम्ब्रेन को, ये फ्लैसिड हो गया ना सेल, सारा श्रिंक हो गया, हाँ साद भाई। तो जब ये श्रिंक हो जब जब ये पानी निकल गया तो ये सारा सेल श्रिंक होकर छोटा हो जाएगा। तो मुझे बताएं अब ये रिप्लिकेशन कंटिन्यू करेगा या आगे साइटोकाइनेसिस करेगा या यहीं तक अपने आप को प्रोटेक्ट करेगा, क्या करेगा भाई?
प्रोटेक्ट करेगा। तो प्रोटेक्ट करने के लिए ये क्या करेगा? एक लेयर बनाएगा अपने ऊपर, एक लेयर बनाएगा अपने ऊपर, जिसको हम स्पोर की वाल कहेंगे, स्पोर की वाल कहेंगे। जनरली दो होती हैं, एक एक्सोस्पोर होती है और अंदर वाली होगी तो एंडोस्पोर होती है। दो वाल्स होती हैं। अब ये जो सारी bacteria बन गई ना एज अ होल, इसे हम कहेंगे स्पोर। स्पोर bacteria के अंदर बना है तो एंडोस्पोर। अब ये जो bacteria है जिसको हम एंडोस्पोर या स्पोर कह रहे हैं, जब ये अनफेवरेबल टाइम पूरा हो जाएगा, कौन सा टाइम आ जाएगा? फेवरेबल मतलब सारी टेम्परेचर वाटर वगैरह सारे आ गए, हर चीज आ गई, फेवरेबल कंडीशन आ गई, रहने के लायक आ गई। एंडो और एक्सो का मैं डिफरेंस बता रहा हूँ, गौर से सुने, फिलहाल स्पोर की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। एंडो का कॉन्सेप्ट मैं बताऊंगा आपको, फिलहाल स्पोर। तो जब ये फेवरेबल कंडीशन आ गई तो ये जो स्पोर है वो अपनी सारी साइज रिटेन करेगा, स्पोरिक वाल को तोड़ेगा और स्टार्ट करेगा क्या? जर्मिनेट करना। जर्मिनेट करना मतलब वहीं से डिवीजन स्टार्ट करके एक bacteria से दो bacteria बना लेगा, मतलब रिप्लिकेशन की हुई थी, अब सिर्फ साइटोकाइनेसिस करेगा। तो स्पोर और सिस्ट में फर्क क्या है सुने। इसकी वाल थिन है, इसकी थिक है, इसकी मोर रेजिस्टेंट है, लेस रेजिस्टेंट है, तो हीट बाकी रेजिस्टेंट है। ये रिप्रोडक्शन के दौरान बनेगा, स्पोर रिप्रोडक्शन के दौरान बनेगा, जबकि सिस्ट एक bacteria लाइफ जी रहा है भाई अपनी, मतलब मेच्योर हो रहा है, नया बना है तो मेच्योर हो रहा है, कह लें डेवलप हो रहा है या कह लें डिफरेंशिएट हो रहा है, मतलब नॉर्मल इसकी लाइफ है, रिप्रोडक्शन नहीं चल रहा। ऐसी लाइफ में इस bacteria के ऊपर, इस bacteria के ऊपर कंडीशन कौन सी थी? फेवरेबल, वो जी रहा था। अब कंडीशन कौन सी आ गई? अनफेवरेबल। जब अनफेवरेबल कंडीशन आ जाएगी तो ये अपने आप को फ्लैसिड करेगा, ये सुकड़ जाएगा और वही वही तरीका होगा, मगर इसने रिप्लिकेशन नहीं की हुई और ये एक डीएनए के साथ सुकड़ जाएगा और ऊपर से वॉल क्रिएट करेगा। अब इस वॉल को हम कहेंगे सिस्ट वॉल और ये थोड़ी मोटी होगी और इस पूरी स्ट्रक्चर को हम कहेंगे सिस्ट। अब ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा था? ये थोड़ा थिन था स्पोर का वाल, वो थिक है। ये रिप्रोडक्शन के टाइम बना था, वो रिप्रोडक्शन के टाइम नहीं बना। बाकी वही बात है, वही बात है, मगर इसको हम स्पोर नहीं कह सकते। इस पूरे को जो bacteria को डिफेंस कर रहा है, प्रोटेक्ट कर रहा है, इसको पूरी स्ट्रक्चर को bacteria और उसकी वाल को सिस्ट कहेंगे और सिर्फ वाल को सिस्ट वाल कहेंगे। यही फर्क है, ये रिप्रोडक्शन टाइम में बनता है, ये रिप्रोडक्शन के टाइम नहीं बनता, और ये रेजिस्टेंट नहीं होता हीट के और थिक होता है। सिस्ट ये है और स्पोर ये है। अभी स्पोर में दो टाइप हैं।
बाकी आगे वही बात, आगे मेच्योर हो गया तो ये भी डिवाइड करेगा, मगर इस पे रिप्लिकेशन स्टार्ट से होगी। तो ये वेज, ये जो है, ये ये ड्यूरिंग लाइफ बन रहा है, ड्यूरिंग मैच्योरेशन, डेवलपमेंट या डिफ्रेंसिएशन बन रहा है, ये ड्यूरिंग डिवीजन बन रहा है, ड्यूरिंग आफ्टर रिप्लिकेशन बन रहा है, डिवीजन के स्टार्ट करने से बना है, ठीक है। ये एक, एक बात। और अभी आप कहेंगे एंडोस्पोर और एक्सोस्पोर क्या है, तो एंडोस्पोर और एक्सोस्पोर की बात सुने। साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और यूकैरियोट्स जैसे यीस्ट, प्रोटोजोन्स, वो क्या करते हैं, ये सेल होता है उनका, इस सेल से छोटी आउट ग्रोथ बनती है जिसे हम कहते हैं बड, जिसे हम कहते हैं बड। साइनोबैक्टीरिया और यीस्ट, बहुत सारे यूकैरियोट बड बनाते हैं। अब ये बड सेल के अंदर है क्या, ये बड सेल के अंदर, सेल के बाहर है, और इसमें जितना डीएनए है उतना ही इसमें डीएनए है। मतलब ऐसा कह लें ये बच्चा है इसका, छोटा सेल है, बाहर बना हुआ है। तो अगर यहाँ पे अनफेवरेबल कंडीशन आ जाए तो ये बड को प्रोटेक्ट करने के लिए वाल बने, बनाएगा, ये बड को प्रोटेक्ट करने के लिए वाल बनाएगा। अब इसे भाई सिस्ट कहेंगे या एक्सोस्पोर कहेंगे, बताएं। अगर सिस्ट कहेंगे तो क्यों, क्यों कहेंगे भाई? डिवीजन का टाइम है, रिप्रोडक्शन का टाइम है, नया बच्चा बन रहा है, नई bacteria बन रही है, सीड तौर बिहेव कर रहा है, ये, ये नई bacteria बनाएगा, तो इसे आप कहेंगे एक्सोस्पोर। एक्सोस्पोर और एंडोस्पोर में फर्क क्या हुआ? bacteria के अंदर पूरी bacteria एज ए स्पोर बने तो उसे हम एंडोस्पोर कहेंगे। bacteria से छोटा बड निकले, ये स्पेशली साइनोबैक्टीरिया में होता है, और वो काम करे एज ए स्पोर, तो उसे हम क्या कहेंगे, उस बड को क्या कहेंगे, एक्सोस्पोर। इसका एग्जाम्पल है साइनोबैक्टीरिया। यहां तक आपकी स्ट्रक्चर हो गई पूरी, स्ट्रक्चर पूरी, शेप पूरी, साइज पूरी। और, और क्या टॉपिक था, डिस्कवरी भी पढ़ी थी हमने, कोई टॉपिक था पहला, क्या था bacteria का? अच्छा, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस रहता है, वो नहीं पढ़ा, ठीक है ना, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं पढ़ा। तो है मूड अभी पढ़ने का या इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस कल पढ़वाऊं? हाँ सर, लेक्चर अपलोड कया तो सुबह। अच्छा अच्छा, कुछ बातें, कुछ बातें, कुछ रट्टे लगाने हैं आपको, कुछ रट्टे लगाने हैं आपको। थोड़ी बात सर, थोड़ी बात सुने मेरी, ये सिलेबस में नहीं है सर।
कमेंट के अंदर ना।
तव्हां पढ़ंदा न आहियो।